हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागृत करना है।
आदाब साहिल भाई, आदाब गालिब जी।
आदाब। कैसे हैं आप अब्दुल हमीद भाई?
जी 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 अभी मैं सुन रहा था शाहिद भाई ने तो मैं समझता हूँ आपके सामने पूरे कॉमन मुस्लिम की तर्जुमानी कर दी।
आ, देखिए ये अब्दुल हमीद भाई, अब डिस्कशन जो है ना फिर वही घूमता रहेगा, कॉमन इंसान, और हम बात करेंगे इस्लाम की, आप बात करोगे कॉमन मुसलमान की। आज हम कॉमन मुसलमानों के बारे में बात करने के लिए नहीं बैठे हैं। जब हम कॉमन मुसलमानों के बारे में बात करने के लिए बैठेंगे तब आ, इस पे डिस्कशन किया जाएगा। आज जो मेरा एतराज़ है उस पे आपको क्या कहना है आप वो बताइए, क्योंकि मैंने जो दलीलें पेश की कुरान की और हदीस, हाँ हदीस से भी मैंने बताया और कुरान से भी बताया मैंने, तो उस पे आप क्या समझते हैं?
ठीक है, ठीक ठीक, टॉपिक देख लिया मैंने आपका, टॉपिक देख लिया आपका। जी
क्योंकि ये जब मैं पढ़ता हूँ देखता हूँ तो मुझे अल्लाह इंसाफ पसंद नजर नहीं आता है। आपका उस पे क्या कहना है उस पे डिस्कस कर लेते हैं।
जी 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 बिल्कुल। तो पहले आपको इसमें इंसाफ को डिफाइन करना पड़ेगा।
ठीक है जी, बताइए।
आप बताइए ना, आप इंसाफ किसको समझते हैं?
हाँ, मैं मैं बताता हूँ कि इंसाफ ये है कि अगर एक इंसान किसी का कत्ल करे, ठीक है, तो उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए। सिंपल लैंग्वेज में, आ, एकदम, यानी आ, इसमें कोई टेक्निकल वाली चीज नहीं है, कुछ नहीं है। अल्लाह है, मैं बंदा हूँ, और मेरी समझ के हिसाब से अगर एक इंसान कत्ल करे, बलात्कार करे, रेप करे, यानी आ, किसी का माल खा ले, तो उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए, ये इंसाफ होता है।
नहीं नहीं,
लेकिन अगर हम देखते हैं कुरान में, और जो मैंने एक अभी वाकया बताया जो कि मोहम्मद साहब ने बताया है कि सौ सौ कत्ल करता है वो इंसान, लेकिन अल्लाह उसको माफ कर देते हैं, तो इधर इंसाफ नजर नहीं आ रहा है।
अच्छा, अभी जैसा आप जो बता रहे हैं कुरान में ऐसा इंसाफ एक जगह पर हुआ है, ये एक एग्जाम्पल आपने बता दी।
हम्म
ठीक है, अब आपको बताना है दूसरा इंसाफ जो अभी आपने बयान कर दिया कि इस चीज को आप इंसाफ समझते हैं।
हम्म। मैंने आपको बताया ना, आप ये बताइए कि क्या आपके नजदीक ये इंसाफ है कि सौ कत्ल कर दे इंसान, रेप कर दे, सब कर दे, लेकिन अगर उसने शिर्क नहीं किया है तो उसको अल्लाह चाहे तो माफ कर देगा, तो ये क्या इंसाफ है? आप आपकी समझ क्या कहती है?
हाँ ठीक है ना, अब इसी पे अपन बात करेंगे। मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
हाँ, मैं वही पूछ रहा हूँ आपसे। नहीं नहीं, आपसे मैं ये पूछ रहा हूँ कि क्या आपके नजदीक ये इंसाफ है?
आपने जिस बात को बताया अभी कि इंसाफ क्या है, आपने मुख्तसर में जो बोला, तो वो कहाँ से है आपके पास में?
हम्म।
रेफरेंस पॉइंट क्या है उसका?
नहीं नहीं, ए, हजरत अब्दुल हमीद भाई, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, ठीक है, मेरी समझ के हिसाब से, ठीक है, चलो मैं उसको मैं अपनी समझ के हिसाब से कहता हूँ कि मेरे हिसाब से ये इंसाफ नहीं है। अब मुझे आप जवाब दीजिए कि आपकी समझ के हिसाब से क्या इसको इंसाफ कहा जाएगा और ये माना जाएगा कि अल्लाह इंसाफ पसंद है, अल्लाह अदल करता है, इंसाफ करता है?
जो रेफरेंस आप दे रहे हैं उस हिसाब से इसको इंसाफ नहीं माना जाएगा, ठीक है?
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, बस ये जी देखिए।
ठीक है। अब अब मेरा आपसे क्वेश्चन है जी, अब मैंने दे दिया आपके सवाल का जवाब। अब
अच्छा, क्यों नहीं माना जाएगा इंसाफ इसको आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से, मेरी पर्सनल इंडिविजुअल की बात की है ना आपने।
हाँ हाँ, किस किस लिहाज से आपने ये समझा कि ये इंसाफ नहीं है?
अब मैं जिस कंट्री में रहता हूँ उस हिसाब से समझा मैंने।
ठीक है, मतलब आप मानते हैं ना कि इंसाफ नहीं है?
मानते हैं नहीं है इंसाफ।
ठीक है, बस हम भी वही बताना चाह रहे हैं कि ना हमारी कंट्री के हिसाब से, ना एक ना एक इंडिविजुअल इंसान की सोच के हिसाब से इंसाफ हो सकता है।
हाँ नहीं। अच्छा, तो कंट्री का जो भी इंसाफ रहेगा।
अब इसमें देखिए अब्दुल हमीद भाई, आप आप पहले तो देखिए, पहले आप है ना ये समझ लीजिए कि हम कोई इधर प्रोफेशनल मुनाजरा या डिबेट नहीं करने बैठे हैं, ठीक है? जिस तरीके से आप मेरे से सवाल कर रहे हैं ना, ये ऐसे बहुत सारे मुनाजरे मैंने देख चुका हूँ और कर भी चुका हूँ, ठीक है? हम यहाँ समझने के लिए बैठे हैं, मैं आपको हराने के लिए नहीं आया हूँ और उम्मीद है कि आप भी मुझे इस नीयत से नहीं आए होंगे कि आप मुझे हराने के लिए आए हैं, ठीक है? हम समझने के लिए आए हैं और लेट्स बी ऑनेस्ट, ठीक है, let's be honest, let's be frank. इसमें आपको ये प्रूव करने की जरूरत नहीं है कि मुझे कुछ नहीं मालूम या यानी इस तरीके की बातें। जो सामने हमारे जो चीज है उसके हिसाब से अल्लाह इंसाफ पसंद नहीं हो सकता और सच्चाई ये है कि आपको इस चीज को कबूल करना चाहिए कि अल्लाह इंसाफ पसंद नहीं है और उसकी दलीलें हमारे सामने हैं।
जी, जो दलील आपने दी है वो वो इंसाफ नहीं है।
नीरज आर्या जी ने फाइव, हाँ एक मिनट, हाँ अब्दुल हमीद भाई, नीरज आर्या जी ने फाइव पाउंड का कंट्रीब्यूशन किया। Thanks a lot Neeraj Arya ji. नमस्ते के साथ अंतिम बार यही कहना चाहता हूँ, चाहे गुनाह मैंने भी किया हूँ या किसी और ने, सजा उपश्चाताप और प्रायश्चित करना चाहिए। ठीक भाई। आ, इनकी सेकंड वाली आ, बात मुझे समझ में नहीं है, शायद ये कह रहे हैं कि प्रायश्चित करना चाहिए। हाँ, प्रायश्चित करना चाहिए, प्रायश्चित करना चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप प्रायश्चित करते आप मानते हो कि हाँ मुझसे गुनाह हुआ तो आपकी सजा माफ हो जानी चाहिए।
अगर सज़ा माफ़ कर दी जाएगी आपने, तो ये जिसका आपने कत्ल किया है, जिसके पैसे खाए हैं और जिसका बलात्कार किया है, ये फिर उसके साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगी। और जो ऐसा फैसला देगा कि सिर्फ माफ़ी की बुनियाद पे, प्रायश्चित की बुनियाद पे अगर आपको माफ़ कर दिया जाए और आपको सज़ा ना मिले, तो जिसने ये फैसला दिया उसने नाइंसाफ़ी की। और किसके साथ नाइंसाफ़ी की? जिसका कत्ल हुआ, जिसका बलात्कार हुआ, उन सब लोगों के साथ नाइंसाफ़ी हुई। जी अब्दुल हमीद भाई बोलिए।
जी, मैं अ- असल में अब ये टॉपिक से रिलेटेड नहीं है बात की, तो इससे पहले भी कुछ बातों पे डिस्कशन हुआ था, वो बात हो सकती है क्या?
नहीं नहीं, आज का टॉपिक जो है आ, हम समझने के लिए बैठे हैं और टॉपिक बहुत स्पेसिफिक है, तो मैं यहाँ से वहां नहीं जाना चाहूंगा। और आ, मैं समझता हूँ कि हम्म।
नहीं तो टॉपिक पे अगर आप है तो आप नाराज हो जा रहे हैं, मैं अगर आपसे पूछ रहा हूँ आप।
नहीं, कहाँ नाराज हुआ? मैं ये कह रहा हूँ आपसे कि आप इस नीयत से ना बैठे और मैं इस नीयत से नहीं बैठा हूँ कि मैं एक प्रोफेशनल आपसे डिबेट कर रहा हूँ या आपको हराना चाहता हूँ या जलील करना चाहता हूँ, ठीक है? मैं एक साफ नीयत से बैठा हूँ कि मेरे सामने ये चीज़ है और उसके हिसाब से मुझे अल्लाह इंसाफ पसंद नज़र नहीं आ रहा है। वो इसलिए भी क्योंकि आप देखिए कुरान में अल्लाह एक जगह पे फरमाता है कि फ़मन यामल मिस्क़ाला ज़र्रतिन खैरन यरा, जो ज़र्रा बराबर भी अगर अच्छा काम करेगा तो उसका उसको बदला दिया जाएगा, और ज़र्रा बराबर भी अगर कोई गलत काम करेगा तो उसको उसका बदला मिलेगा। अगर इस लिहाज से इसको भी अगर हम ये बनाएं, एक रेफरेंस पॉइंट बनाएं, तो इस हिसाब से भी अल्लाह जो है वो नाइंसाफ़ी नज़र आता है, क्योंकि सौ कत्ल करने के बाद उसको उसकी सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन अल्लाह ने उसको माफ़ कर दिया। उसी तरीके से अल्लाह खुद कह रहा है कि शिर्क ऐसा गुनाह है, सबसे बड़ा गुनाह है जो माफ़ नहीं करेगा। इसके अलावा एक इंसान कोई भी गुनाह कर ले शिर्क के अलावा, तो अगर अल्लाह चाहेगा तो माफ़ कर देगा। और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमको मिलते हैं जहाँ पे अल्लाह ने माफ़ किया है। तो इस इसको भी अगर रेफरेंस पॉइंट बनाया जाए तो अल्लाह इंसाफ पसंद नज़र नहीं आ रहा है। जी अब्दुल हमीद भाई।
तब आपने अ, किसी रेफरेंस पॉइंट को लेना है तो वो भी कुरान से ही लिया आपने, जर्रा बराबर नेकी और जर्रा बराबर।
हाँ, तो क्या गलती की है मैंने?
हाँ ठीक है ना, तो आप एक बुक के अंदर ही ये सारी चीजें देख रहे हैं, ये बोल रहा हूँ ना मैं आपको।
हाँ, मैं बोल रहा हूँ उसी बुक के हिसाब से भी और हमारी जो आम हमारा जो आम फहम है, अंडरस्टैंडिंग है, उस लिहाज से भी अगर इस कुरान की आयत को और उस हदीस के वाक़ये को और जो नमाज का तरीके पे आ, बताया गया है कि गुनाह ऐसे माफ़ हो जाएंगे जैसे अभी जैसा बच्चा पैदा होता है, तो हर लिहाज से ये नाइंसाफ़ी नज़र आती है। यानी आप इसको डिफेंड करने की कोशिश कैसे कर सकते हैं? मेरा सवाल आपसे ये है।
तो भाई अगर कोई छोटा बच्चा पैदा हो गया और वो कैंसर से एक साल के अंदर मर जाए, ब्लड कैंसर से, तो ये भी नाइंसाफी हुई फिर।
हम्म। हम्म। हाँ बिल्कुल नाइंसाफी है। ये तो एक स्ट्रीम हम करेंगे कि अल्लाह बच्चे यानी अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है और अल्लाह जो हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात सही है।
मतलब उसके अमाल की उम्र में आया ही नहीं अभी, अच्छा बुरा कुछ देखा ही नहीं वो बच्चे ने।
और मैं जब भी अब्दुल हमीद भाई, आप यकीन नहीं मानोगे कि ये ऐसा दौर है हमारा जहाँ पे हर एक छोटी सी छोटी चीज और बड़ी सी बड़ी चीज वायरल हो जाती है। मेरे घर वाले मुझे कभी कभी कोई बच्चे का वीडियो बताते हैं जो यानी कोई जानवर उसको मार देता है या कोई यानी किसी चीज में वो बच्चा फंस जाता है और बड़ी दर्दनाक उसको मौत आती है। जब मैं देखता हूँ ना तो मेरा दिल हिल जाता, मैं तो देख भी नहीं पाता हूँ, मैं तो बोलता हूँ नहीं मुझे देखना भी नहीं है ये चीज। फिर मुझे उसी वक्त मुझे ये चीज मेरे जहन में आ, ये करने लगती है कि अगर अल्लाह है तो वो इस बच्चे का क्या कसूर था कि उसको इतनी दर्दनाक सजा दिया, ऐसी दर्दनाक मौत दिया उसको। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, ये इस पे भी हम एक स्ट्रीम करेंगे कि उसकी क्या गलती थी, उसने क्या ऐसा गुनाह कर दिया था जो इतनी दर्दनाक सजा मिली उसको।
नहीं, इसका जवाब तो कि, किसी मजहब में नहीं मिलता मुझे, मैं इसका जवाब तलाश करने की कोशिश किया।
नहीं मुझे मैं मैं दूसरे मजहब के बारे में तो सोचता ही नहीं हूँ। मैं ये देख रहा हूँ कि मुझे इस्लाम को मैं मानता था, इस्लाम में तो ये जो चीज है, ठीक है, वो तो बिल्कुल यानी अल्लाह का कॉन्सेप्ट ही पूरा फिर निकल जाता है कि एक जिसके इख्तियार में सारी चीजें हैं वो ही अगर ऐसा होने दे, यानी अगर सोचे कि वो बच्चा जो फंस के किधर मशीन में फंस के मर गया, ठीक है, उसका पूरा जिस्म जो है, हाथ टूट गए, पैर टूट गए और उसका जो ब्रेन है वो निकल गया, चेहरा, आंखें फूट गई, अगर उसकी माँ के इख्तियार में होता तो क्या वो उसको इतनी दर्दनाक मौत आने देती?
अल्लाह तो सत्तर माओ की मोहब्बत रखता है।
हाँ, अल्लाह सत्तर माह से ज्यादा मोहब्बत करता है अपने बंदों से, और ऐसा बंदा जिससे तो अभी तो कोई गुनाह भी नहीं हुआ है, तो अल्लाह उसको कैसे इतनी दर्दनाक, हालांकि उसके इख्तियार में है। कई सारी जगह पे इब्राहिम के लिए अल्लाह ने कुरान में फरमाता है कि आग को ठंडी कर दी, ठीक है, सौ कत्ल यहाँ पे माफ कर दिए, तो वही अल्लाह इस बच्चे को भी बचा सकता था क्योंकि उसके इख्तियार में था, लेकिन नहीं बचाया। तो कैसे ये सत्तर माह से ज्यादा मोहब्बत रखने वाला है? बिल्कुल नहीं माना जा सकता। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, आपके जहन में जो सवाल आ रहे हैं वही सवाल हमारे जहनों में भी आके उसके बाद हमने इस्लाम को छोड़ा है।
तो ये ये जो चीज है, जी गालिब
साहिल भाई
जी गालिब भाई कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
जी बोलिए आप।
आवाज आ रही है बराबर?
हाँ क्या बोल रहे हो?
आवाज आ रही है?
हाँ बोलिए तो मैं बताता हूँ, कंटिन्यूअस बोलते हो तब प्रॉब्लम होता है।
हाँ, की बात थी तो काबा।
नहीं, नहीं आवाज़ आ रही है गालिब भाई, ब्रेक हो रही है। आज तो एकदम ही नहीं आ रही है, इससे पहले तो आपकी चलो थोड़ी बहुत बात करते उसके बाद फिर प्रॉब्लम आता था। तब तक के लिए मैं सभी व्यूअर्स से कहना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक कर दे, शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी बात पहुँचे और कोई मोमिन अगर वीडियो को देख रहा है और उसको लगता है कि उसके पास इसके लिए कोई आर्ग्यूमेंट है तो वो ज़रूर जुड़े। हमारे साथ बीएजी भी है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका बीएजी स्ट्रीम में आने के लिए। गालिब भाई थोड़ा एक, एक बार फिर से ट्राई करिए आप बोलने की, लगता है चली गई है। ठीक है अब्दुल हमीद भाई आप बोलिए क्या बोल रहे थे?
जी, मैं वही कह रहा था कि ये अगर इस तरीके से जो जो नज़रिया अभी आपने बताया कि मैंने भी इस तरह से सोचा है, तो मैं उसमें काफ़ी सोचता भी रहा और उस पर अलग अलग थॉट्स और अलग अलग बुक्स के रेफरेंस भी देखे मैंने।
हम्म, कोई लॉजिकल आपको लॉजिकल और एक यानी एक्सेप्ट करने वाला कोई जवाब उस पर आपको मिला?
तो
क्योंकि मुझे तो नहीं मिला।
नहीं साहब, मुझे तो ये लगा कुदरत जो है पूरे ये निज़ाम ये बेरहम है, इस, इसके अपने लॉज है और ये बेरहम है, इसके पास कोई रहम और कोई इंसाफ नाम की चीज नहीं है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ना रहम है ना इंसाफ है ना बेरहम है, यानी ये चल रही है दुनिया, लॉ सेट है उस हिसाब से चल रही है। अब उसमें कोई मर भी जाता है, किसी का फायदा भी हो जाता है, कोई अमीर भी हो जाता है, कोई गरीब भी हो जाता है, सब कुछ हो रहा है। यानी मेरे हिसाब से तो कोई इसको कोई कंट्रोल नहीं कर रहा है, और कम से कम ऐसे कंट्रोल करने वाले को तो हम एटलीस्ट इंसाफ पसंद और मोहब्बत करने वाला मर्सीफुल तो नहीं बोल सकते एटलीस्ट। अब वो जैसे भी चला रहा है,
हाँ, चाहे चाहे कि, किसी मजहब का हो ये खुदा, लेकिन वो खुदा इन चीजों को नैसर्गिक आपदा जिसे कहा जाता है, जैसे सुनामी आ गई या जलजला आ गया, तो उसमें मरने वाले बच्चे, औरतें, बूढ़े, इन लोगों का तो कोई कसूर नहीं है।
ऑनेस्टी ये है। हाँ हाँ हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप यही यही अब्दुल हमीद भाई, मैं भी यही कहना चाह रहा हूँ। तो कम से कम क्लेम तो नहीं किया जाए ना कि सत्तर माह से ज्यादा मोहब्बत रखने वाला अल्लाह है, अल्लाह इंसाफ पसंद है, कम से कम ये तो दावे नहीं किए जाए ना। फिर वो चुभती है ना वो दिल को बात।
हाँ, तो मैं असल में साहिल भाई, मैं आपसे यही कहना चाह रहा था कि ये सारे लिटरेचर से आप ये जो सारी बातें करते हैं, तो हो, हो सकता है ना ये कि लिटरेचर में फैब्रिकेशन हुआ हो, असल चीज अपनी जगह पर है, उसकी तलाश करना चाहिए ना हमें।
हम्म नहीं, लेकिन ये कुरान से ही तो बातें हैं ना अब्दुल हमीद भाई, तो पूरा तो ये जो स्ट्रक्चर है वो ही ढह जाएगा।
आप देखो अगर रास्ता ढूँढने की कोशिश करोगे, तो रास्ता आप चोर दरवाज़ा किधर से भी निकाल सकते हो, कुछ भी सोच के। लेकिन लेट्स बी ऑनेस्ट यार मतलब
नहीं, अगर लॉजिक लगाना है हमको इस पर भी तो देखिए ना, दुनिया में सबसे लार्जर कम्युनिटी है मुस्लिम्स, तो ये पूरी कम्युनिटी कुछ अच्छाई के बिना लोग इधर अट्रैक्ट हुए हैं क्या फिर?
हाँ, नहीं आप आप देखो ना नहीं, देखो फिर मैं मैं क्या बोल रहा हूँ हमीद भाई, फिर हम वहीं पे आ जाएँगे जो जहाँ पे मेरा एतराज़ नहीं है। मैं कम्युनिटी पे जा ही नहीं रहा हूँ। जब हम कम्युनिटी में जो नहीं, नहीं सुनिए ना, जब कम्युनिटी की खामियाँ पे जब हम अ, स्ट्रीम बनाएँगे ना, तब आप अपनी दलीलें उस बारे में बोल सकते हो कि ठीक है, ये अच्छाई है या मैं जो बोलूँगा उस पे आप मुझे जवाब दे सकते हो।
तो लोग मान रहे हैं ना आज।
बात कम्युनिटी की हो ही नहीं रही है। बात जो सोर्स है उसकी हो रही है और उसमें अगर आप चोर दरवाज़ा निकालना चाहें चाहने यानी आप कोशिश करेंगे नहीं तो निकल जाएगा। लेकिन आप देखिए ना लेट्स इसके लिए मैं बार-बार आपको बोल रहा हूँ, लेट्स बी ऑनेस्ट जो हमारे सामने है जिसको 100% अ, प्रिजर्व्ड और यानी अल्लाह ने इसको सेफ्टी के साथ भेजा है और बड़े-बड़े क्लेम इस्लाम के साथ है कि अल्लाह ने अपने दीन को पहुँचा दिया, नबी कहते हैं कि मैंने अपने दीन को पहुँचा दिया। फिर उसके बाद भी उसमें अगर इतने सारे फैब्रिकेशन और ये मानोगे तो फिर वो उस अल्लाह का फ़ायदा ही क्या? फिर इस मोहम्मद साहब की दावत का फ़ायदा ही क्या, जो हमारे तक फैब्रिकेटेड फॉर्म में आई है। उसका कुछ मतलब ही नहीं बनता।
जी जी बिल्कुल, जैसा कि आपने टाइटल में क्वेश्चन जो लगाया है उससे बहुत बड़ा क्वेश्चन वो बच्चों वाला है जो मुझे सबसे ज्यादा जो सताता है।
हुँ। जी। मुझे मैं यही कह रहा हूँ ना कि मैं मैं वो वीडियो देख भी नहीं पाता हूँ, हमीद भाई देख भी नहीं पाता हूँ। खाली सुनता हूँ ना मेरे घर वाले बोलते हैं देख, मैं बोलता नहीं देखना है मुझे। मैं देख भी नहीं सकता। सोचो उसकी माँ का क्या हाल होता होगा।
तो, तो इस पे से तो कंक्लूजन यही है कि कुदरत बेरहम है और उस, उसका इंसाफ का कोई उसके पास पैमाना नहीं है या उसका।
हाँ, बिल्कुल। यही नहीं, नहीं है नहीं है नहीं है, जो जैसा देखो, इतना मुझे समझ में आया है कि वो जो बात कही जाती है ना सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट यानी जो फिट रहेगा वो सर्वाइव करेगा, यानी उसके पास अगर हाँ, और उसमें भी वो भी हाँ।
हाँ हाँ, जिसकी लाठी उसकी भैंस भी हो सकती हो, अगर समाज में आ जाए तो जिसकी लाठी उसकी भैंस।
हाँ, और उसमें भी कोई कन्फर्म नहीं है। मतलब उसके साथ भी कुछ उल्टा हो सकता है। तो कोई चीज़ मतलब कोई कन्फर्म नहीं है। लेकिन दिखने में यही लगता है कि जिसके पास अ, यानी ताकत है, वो ज़्यादा सर्वाइव कर पाएगा।
सही है।
इतनी बात मेरे समझ में आई है। अ, देवराज जी ने 100 रुपीज़
अब मौदूदी साहब के एक लॉजिक इसमें मैंने ये पढ़ी कि उन्होंने हिटलर की एग्जांपल दी, हिटलर ने कितने लोगों को मारा।
हुँ। हुँ।
अब इतने लाख लोगों को मारने वाले हिटलर को दुनियावी कानून क्या सजा दे सकता है? वो सजा बहुत लिमिटेड रह सकती।
ये तो यही मैंने अभी अगर आपने शुरू से मेरी वीडियो देखा तो ज़ाकिर नाइक एमबीबीएस भी यही आर्गुमेंट देता है जन्नत और जहन्नम को त प्रूव करने के लिए।
सेम आर्ग्यूमेंट कि उसने छह लाख सिक्स मिलियन ज्यूज का जो उसने कत्ल किया, तो उसको कोई भी दुनियावी सजा, वो छह मिलियन ज्यूज के कॉम्पेंसेशन में उसको कोई सजा अ, पूरी दे ही नहीं सकती दुनिया। तो इसके लिए उसको, हाँ हाँ, इसके लिए जहन्नम है।
है ही नहीं ना दुनिया में, तो इसके लिए अल्लाह का कॉन्सेप्ट है उसमें। हाँ, इसके लिए जहन्नुम।
हाँ, लेकिन आप आप लेकिन वही अल्लाह जो है सौ कत्ल करने वाले को माफ कर दे रहा है, बल्कि सबूतों के साथ छेड़छाड़ भी कर रहा है अल्लाह तो।
है ना?
अच्छा, मैं एक Super Chat दो ले लेता हूँ, फिर आप अपनी बात रखिएगा। देवराज जी ने हंड्रेड रुपीज का कंट्रीब्यूशन किया, thanks a lot Devraj ji. सोचो एक मुस्लिम आदमी काफिर औरत को रेप करके मार दिया, वो आदमी अल्लाह से माफी मांग के जन्नत में जाएंगे, लेकिन वो काफिर औरत जहन्नम में जहन्नमी होगी, तो इंसाफ कैसा है? ये देवराज जी का भी सवाल है कि उसने उसका रेप कर दिया। मिसाल के तौर पे मैं बताता हूँ आपको कि दिल्ली में रेप हुआ था, ठीक है, और बड़ी बेदर्दी से उस महिला का रेप किया गया था चलती बस में, और थोड़े दिन वो तड़पती रही और उसके बाद उसको आखिर में वो उसको मौत आ जाए मौत आ गई। पूरी देश ने उसके साथ खड़े होकर प्रोसेशन किया, यानी उसको क्या कहते हैं, उसके साथ खड़े होकर सड़कों पे आए। तो आप सोचिए, वो जाएगी तो जहन्नम में ही, क्योंकि वो गैर मुस्लिम थी, उसने अल्लाह के साथ शरीक किया था इतनी तकलीफ झेलने के बाद भी। और एक एग्जाम्पल आपको हमीद भाई देता हूं कि जो जवान हमारे नॉन मुस्लिम है, जिन्होंने देश के लिए, रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए, हमारे लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, वो भी जाएंगे आखिर में जहन्नम में ही। जितने अच्छे लोग हैं वो सब जहन्नम में ही जाएंगे, अगर उन्होंने यानी एक अल्लाह और रसूलुल्लाह की बात नहीं मानी, यानी उसमें शरीक किया हो। आप खुद सोचिए ना कि क्या कॉन्सेप्ट इस्लाम दे रहा है।
जी जी। अभी अभी देखिए, कलकत्ता में एक एनजीओ थी जिनके साथ कुछ दिन हमने काम किया। उनका काम ये था, जो रेड अलर्ट एरियाज में जो सेक्स वर्कर्स होते हैं, प्रोस्टिट्यूट्स जो रहते हैं, वो उनको तलाश करते थे, और जो लड़कियां वो प्रोस्टिट्यूशन छोड़ना चाहती है, तो वो छोड़ने के लिए जो पैसे देना है या उसके लिए जो प्रोसीजर होता है उस दुनिया में, वो प्रोसीजर करके उसको छुड़ा कर लाते थे, और फिर उसको कोई एक स्किल सिखाते थे, टेलरिंग हो या साइकिलिंग की हो, कुछ मैकेनिक का हो, आईटीआई करा के उसको अपने पैरों पे खड़े करके देते थे।
हम्म। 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 हम्म।
ये मदर टेरेसा के एनजीओ का ग्रुप था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तब की बात है जब मैं आज से दस साल पहले की बात है, तब मैंने अपने आलिम साहब से ये बोला था, अमीर साहब से, जब हम जमात में थे, कि मदर टेरेसा जन्नत में जाएगी क्या?
ओके। हम्म। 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 नहीं जाएगी। <laughs>
तो उन्होंने बोले नहीं, उसने कलमा नहीं पढ़ा, उसके सामने तो दावत आ गई थी, उसने कलमा नहीं पढ़ा।
हम्म। हम्म।
तो ये मन को ये जवाब नहीं बात आई।
तो यही बोल रहा हूँ ना, फिर भी लेकिन आप कोशिश करते हैं ना, मसला वो है।
नहीं, कोशिश मतलब लोग गलत हो सकते हैं ना अपने।
<laughs> लेकिन हम लोग की बात नहीं कर रहे ना अ, अब्दुल हमीद भाई, हम तो सीधा अल्लाह की और उसके रसूल की बात कर रहे हैं। इसके लिए तो मैं कहता हूँ कि आप लोगों पे आ जाते हैं, मैं लोगों पे जाना ही नहीं चाहता हूँ।
हम्म, वो तो फिर हमारे शाहिद भाई आप पे, शाहिद भाई आप पे जो बात कर रहे थे <laughs> आपका मंशा क्या है फिर ये सब करने का?
है ना? अच्छा हमारे साथ जी, जी, स प्लीज़। हाँ। किस बारे में?
ये अभी देखो मैं ये सब कर
नहीं, मेरी मंशा ये है कि मैं लोगों को बताऊँ कि ये सब दावे झूठे हैं, गलत दावे हैं कि अल्लाह रहम दिल है, अल्लाह इंसाफ करने वाला है और ऐसे गलत दावे करने वाले मज़हब को आप इतना कट्टरता से ले रहे हो और आप अपनी ज़िंदगी जो है जवानी बर्बाद कर दे रहे हो नमाज़ पढ़ने में, का हासिल कुछ नहीं होने वाला। क्योंकि जो मेजर कॉन्सेप्ट है वहाँ ही फ्लॉज़ है, तो आपने तो अपनी ज़िंदगी पूरी त इसमें त वेस्ट कर दी। अभी मैं आपको बताता हूँ अब्दुल हमीद भाई कितने ऐसे मुसलमान हैं 1 मिनट रुकिए ना।
<laughs> ये ये आपकी स्ट्रीम जो है, आपकी स्ट्रीम मेरे
कितने ऐसे मुसलमान हैं, नौजवान हैं क्योंकि जो मैंने लास्ट टाइम भी शायद बताया था, जो टीनेज वाला जो अ, दौर होता है, बहुत एग्रेसिवनेस होती है उसमें। वो किसी एक दौर तरीके पे चले जाता है। अब कितने ऐसे टीनेजर हैं बेचारे 14-15 साल, 16 साल हुए नहीं, जमात में उनको पकड़ के लेके चले गए। अब वो बेचारे वो टखने के ऊपर कुर्ता पैजामा पहन रहे हैं, बड़ी-बड़ी दाढ़ी रख रहे हैं, तो उनकी जवानी पूरी वेस्ट। हालाँकि उनको अपनी जवानी जो है वो अ, एजुकेशन हासिल करने में और तो अपनी ज़िंदगी सँवारने में, उसमें लगाना चाहिए। वो बेचारे को अल्लाह पालने वाला है, अल्लाह खिलाता है बोल के उसको पकड़-पकड़ के आप जमात में लेके जा रहे हो। आप ऑफ़िस में जाते हो, तो वहाँ पे आपको जो काम के लिए रखा गया है, वो करने के बदले आप उसमें बोलते हो मुझे ज़ोहर की नमाज़ के लिए जगह चाहिए, हम पढ़ेंगे, 15 मिनट के लिए गायब, 20 मिनट के लिए गायब, 25 मिनट के लिए गायब। मालूम है मैं कॉर्पोरेट में काम कर चुका हूँ, जो हमारी मैनेजर्स होते थे, वो चिढ़ते थे ये सब चीज़ के लिए, कि ये सब क्या है ये? अच्छा किसी एक दिन चलो फ्राइडे की बात हो तो समझ में आता है कि फ्राइडे जाके आधा घंटा छूट मिल गई। हर दिन का तो अगर ये मज़हब ही अगर ये कॉन्सेप्ट ही अगर लोगों को मालूम पड़ जाए कि इसमें कोई हकीकत नहीं है, तो कम से कम अपनी एक जो ज़िंदगी मिली है वो तो वेस्ट नहीं करेगा ना इंसान।
मेरी स्ट्रीम ये ये जो मेरा कंप्यूटर है उस पे आपकी स्ट्रीम चलते रहती घर में, और मैं कुछ नोट्स लेता लिखता।
हाँ। हुँ।
इल, तो आप बोलते रहते ना इल्म हासिल करो भाई आप फिर आना बोल के, तो वो तो मे- मेरी घर वाली ने सब देखी, ये सब जो इल्म है बोले जो आप पढ़ रहे ये सब गंदा इल्म है बोले।
हुँ, हुँ।
<laughs>
<laughs> तो बोलना गंदा इल्म है तो अभी मेरे को काला जादू आ जाएगा फिर। काला जादू करने के लिए भी गंदा इल्म करना पड़ता।
इल्म हासिल नहीं कर रहे बोले आप। मैं बुखारी की किताब खोल के बैठा।
लेकिन लेकिन हमीद भाई, आप जिस तरीके से मेरे से सवाल कर रहे थे ना, ये प्रोफेशनल जो मुनाजरा करते हैं ना, मतलब कि इसको आगे बढ़ने दिया ही नहीं जाए, आगे बात साबित ही नहीं हो, ये सब उनका तरीका है ये सब। अपने बस की बात नहीं है सब।
नहीं नहीं मैं मैं कुदरत बेरहम है इस पे लाना चाह रहा था मैं आपको।
हाँ, हम तो हम तो यहाँ एकदम साफ दिल से बैठे हैं। है।
इंसाफ कुदरत में नहीं होता आप कहाँ ढूंढेंगे उसको?
हाँ, इंसाफ है ही नहीं है।
इंसान को इंसान को बनाना पड़ेगा उसके लिए क्या कंफर्ट है और क्या चीज जो मान्यता प्राप्त है उसके हिसाब से उसको रूल सेट कर।
हाँ। जी, और देखिए जो लोग मजहब से दूर है ना, वो कितना यानी सिविलाइजेशन उनकी एडवांस होते जा रहे हैं और यानी तरक्की करते जा रहे हैं। तो ये सब चीज से अपने को निकलना पड़ेगा ताकि एक हमने तो कम से कम हमारी जो आने वाली पीढ़ी है, कम से कम वो तो अच्छे से सांस ले।
जी सही बात है सही है।
जी, अच्छा हमारे साथ बीएजी भी जुड़े हैं, तो उनसे भी थोड़ा इनपुट ले लेते हैं, फिर हम किसी और कॉलर को भी ज्वाइन करेंगे। एक Super Chat भी ले लेता हूं मैं। बहादुर रावत जी ने हंड्रेड रुपीज का कंट्रीब्यूशन किया है, thanks a lot. Sahil भाई, कानून देश के हिसाब से नहीं इंसानों के हिसाब से बनता है। अब्दुल भाई ने देश के कानून के हिसाब से बोला या मानव होने के नहीं, अब वो तो हो गया, उन्होंने मतलब जो उनका स्टार्ट था और अब में काफी फर्क है, जो कि मैं समझता हूं कि मेरे लिए एक अच्छी बात है कि कम से कम उन, उनको अभी ये बातें जो है वो वाकई में, और उनके दिल में भी चल रही थी वो चीज, जैसा हमारे <laughs> दिलों में चलती है, जहनों में चलती है, वैसा उनके दिलों में भी वो सब चीज चलती है, ठीक है।
जी जी जी।
और इसको किसी तरीके से भी मैं समझता हूँ डिफेंड नहीं किया जा सकता।